नमश्कार देवियों और सज्जनों, मेरा नाम है नितिन और आज हम इस ब्लॉग में कवर कर रहे हैं जूडियो जूडियो एक माना जाना ब्रांड है जो की टाटा ब्रांड से एसोसियेटेड है तो जैसे हमें पता चला कि जूडियो है जी आईपी में जो की पढ़ता है सेक्टर 18 में मेटो से कनेक्टिविटी बहुत आसान है और अगर आप अपने खुद के वीकल से आ रहे हैं तो आप सीधा दे ग्रेट इंडिया प्लेस आ सकते हैं पार्किंग के लिए गेट नमबर 9 से आप एंट्री ले या फिर गेट नमबर 11 से भी एंट्री ले सकते हैं और अगर आपके खुटनों में दम है तो पैदल भी आप आ सकते हैं ओफलाइन शॉपिंग की एक्साइटमेंट आप बेरिच चलने के स्टाइल में देख सकते हैं गुस्ते ही गाड अंकल को किया हमने जैहिंद और रिप्लाई में हमें मिला एंट्री करते ही सीधे हाथ पे आपको बड़े-बड़े शब्दों में लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा जूडियो और उसके उपर लिखा हुआ है 399 और ये महेंगे वाले दर्वाजे देखकर तो मुझे वैसे ही अमीरो वाली फिलिंग आने लगती है ग्राउंड फ्लोर से जैसे आप एंट्री करते हैं आप पहुँच जाते हैं फीमेल सेक्शन पे और फीमेल सेक्शन पे हम कपड़े एक्स्टोर करते हुए अच्छे नहीं लगते तो हम सीधा पहुच गए फर्स ट्रोर पे जो की है मेल सेक्शन 1999 से हो जाती है यहाँ पर नेकर की शुरुवात, चिटी दार नेकर, छीटे दार नेकर, धारी दार नेकर, रंग ब्रंगे नेकर और चौखंटे नेकर मजाच से हटके अगर फेवरेक की बात करें तो फेवरेक 199 के हिसाब से काफी अच्छा था अगला ही बोर्ड हमें देखने को मिला 299 जहाँ पर कुछ जूते टंगे हुए थे जूतों की कॉलिटी अगर मैं आपको बताओं तो 299 के हिसाब से काफी अच्छी थी और बड़े ही प्लेन और स्लीक जूते लग लग लेए जहाँ पर आकर आप 499 में प्राप्ट कर सकते हैं थोड़े बड़े नेकर जो की कॉटन के थे और मेरी टांगों पर तो बिलकुल अच्छे नहीं लगने वाले थे क्वालिटी वाइस फेब्रिक काफी मोटा था तो आने वाली सर्द्यों के हिसाब से इसे आप कंसीडर कर सकते हैं 599 में हम गुजगए स्वेट शिर्ट के सेक्शन में जहाँ पर जो कलर से मुझे कुछ जादा खास नहीं लगे और फेब्रिक के अगर बात करें तो फेब्रिक ओके-ओके था पर कलर सो सच में बिलकुल भी अच्छे नहीं थे 599 का बूट देखकर मैं भी इन स्वेट शिर्ट को काफी जादा पसंद करने लगा पर मैंने जब यहाँ पर प्राइस देखा था वो 799 और 899 था प्राइस के हिसाब से कॉलिटी काफी अच्छी थी आपकल चलने वाली ट्रेंडिंग ओवर साइज शिर्ट तो यह वाइट और ग्रे वाली मुझे काफी अच्छी लगी बट मेरे डोले नहीं डोली ही तो इसलिए मैंने नहीं दोली है अगेर 599 एक अच्छा प्राइब है 699 में ब्लाइक ग्रे लाइट ब्लू और डार्क ब्लू जीन्स आप यहाँ से ले सकते हैं दोली के तो मैंने देखी नहीं है लेकिन हाँ टच करने से क्वालिटी ओके ओके थी मातर 699 में सदा बहार प्लेन सॉलिड शिर्ट आप यहाँ से ले सकते हैं जिनका फैवरिक मुझे सच में बहुत अच्छा लगा साथी में कुछ 699 में ही आपको यहाँ पर लोफर शूस भी मिल रहे थे जो कि मुझे कॉलिटी में उतने जादा अच्छे नहीं लगे बट येस प्राइस के हिसाब से काफी अच्छे थे 799 में हर चपरी की पसंद कटी फटी जीन से आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे मातर 999 में आपको वो जैकेट्स मिल रही थी जो कि आप सर्दियों में देख रहे होंगे हर तीसरा व्यक्ति पहन के घूम रहा होगा बट येस ये काफी डीसेंट प्लेन डिजाइन्स थे जो कि आप कंसिडर कर सको 999 में आज कल चलने वाले ट्रेंडिंग शूस से मिलते जुलते कॉंप्टीशन वाले जूते आपको यहां पर मिल जाएंगे और खास बात ये कि इनकी कॉलिटी भी मेरी एक्सपेक्टेशन से सच में काफी अच्छी निकली क्योंकि 999 में आज के टाइम पर आता ही क्या है एक एक जूते का डिसाइन आपको छपरी कहलवाने से बचाएगा ग्राउंड फ्लोर पर है बिलिंग सेक्शन अगर आप कुछ एक्स्चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप फस्ट रूर विजित कर सकते हैं हर फ्लोर पर यहां पर ट्राइल रूम अवेलिबल बाहर निकलते हुए हमें हो रही थी कुछी क्योंकि 35 रुपे में हमने ल इस आत्मी को करिए एक नोमुर और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूले थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो